तो दोस्तो अगर आप सोच रहे हैं अपना career start करने के बारे में और आप confuse हैं कि business करूं या job करूं और आप decide नहीं कर पारें कि आपको business करना चाहिए या आपको job करनी चाहिए तो दोस्तो इस वीडियो को लास तक देखिए तो चलिए दोस्तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूँ उन पॉइंट्स को सुनने के बाद आप खुद रिसाइड कीजिए कि आपके लिए business suitable है या आपके लिए job suitable है दोस्तो मैं आपको बता दू कि मैंने लगबग 7 से 8 साल जॉब की है और उसके बाद मैंने बिजनस किया है और मैं currently बिजनस में हूँ अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो जॉब में आपको सबसे पहले छोटे लेवल से सुरू करना होगा उसके बाद आपका step by step लेवल increase होगा और इस process में आपको 5 साल भी लग सकते हैं और 10 साल भी लग सकते हैं तो दोस्तो business ऐसा है अगर आप business करते हैं तो business में वो job वाली जो मेहनत हैं आप business में करते हैं तो दो से तीन साल में आप उस लेवल पे पहुंच जाएंगे, जो जॉब में आप दस साल पे पहुंचते हैं, बिजनस में जो औरनिंग है, वो जॉब से ज़ादा होती है, तो दोस्तो अब बात करते हैं Security की, दोस्तो जॉब में Income Security ज़ादा होती है, उसमें ये fix होता है कि आपको इस महिने इतनी salary आनी ही आनी है आपका काम चाहे भले ही थोड़ा उपर नीचे गया हो लेकिन आपकी जो salary है उस पे effect नहीं पड़ेगा आपकी salary time पे आपके account में आ जाएगी तो business में ऐसा होता है अगर किसी महिने में आपका काम down है तो उस महिने में आपकी earning भी कम होगी तो तीसरा जो difference आता है वो है work life balance business में आप अपनी मर्जी से कहीं भी आ जा सकते हैं अपने हिसाब से work hour set कर सकते हैं business में आप अपने boss खुद होते हैं job में आपके उपर एक boss होता है और उस boss की आपको सुननी होती है वो ही आपके working hour decide करता है तो अब आते हैं last point पर जो सबसे बड़ा और important point है दोस्तों वो ये है कि business में आपको एक capital amount की जरुत होती है और job में दोस्तों आपको किसी capital amount की जरुत नहीं होती वहाँ पे सिर्फ आपका talent चलता है अगर आपके अंदर कोई talent है आप educated है या किसी field में आपकी knowledge है तो उस field में आप जाकर कहीं पर भी job ले सकते हैं अगर आप सोच रहे हैं कि business ही करना है तो आप यहाँ पर 500 रुपे से भी business शुरू कर सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आपको market में कही ऐसे business दिख जाएंगे जिन में आप लगबग 500 रुपे invest करके वो business कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को subscribe करें और bell बटन जरू दबाएं कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए खुदा आपिस